मुख्यमंत्री श्रमिक सियान सहायता योजना, इस योजना के माध्यम से छत्तीसगढ़ के बुजुर्गों को बीस हजार रुपये की एकमुश्त राशि दिया जाता है। अगर आपके परिवार में ऐसे बुजुर्ग हैं जिसकी उम्र उनसठ से साठ वर्ष के बीच में है तो ऐसे बुजुर्गों को इस योजना के माध्यम से बीस हजार रुपये की एकमुश्त राशि मिल सकती है। तो चलिए इस योजना का लाभ कैसे ले सकते हैं, इसके लिए क्या-क्या चीज़ों की आवश्यकता रहेगी, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता रहेगी, इसके लिए आवेदन कैसे कर सकेंगे, चलिए पूरा विस्तार से देखते हैं। मुख्यमंत्री श्रमिक सियान सहायता योजना छत्तीसगढ़ की योजना है। इसमें जो लाभ मिलेगा वो छत्तीसगढ़ के निवासियों को ही मिलेगा। इस योजना का शुभारंभ 12 मई 2022 को किया गया था और इस योजना के तहत वही लोग पात्र हैं जिसकी उम्र उनसठ से साठ वर्ष के बीच में है। और इस योजना में लाभ लेने के लिए, मुख्यमंत्री श्रमिक सियान सहायता योजना में लाभ लेने के लिए भवन एवं सन्निर्माण कर्मकार कल्याण मंडल के तहत बना हुआ श्रम कार्ड होना चाहिए। छत्तीसगढ़ में जो श्रम कार्ड बनता है वो वाला श्रम कार्ड उस बुजुर्ग के पास होना चाहिए। अगर उसके पास श्रम कार्ड है और उस श्रम कार्ड को पंजीयन करवाए कम से कम तीन वर्ष हो जाना चाहिए, मतलब तीन वर्ष पुराना पंजीयन कार्ड आपके पास होना चाहिए, तब आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। और इस योजना का लाभ लेने के लिए आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता रहेगी उसको भी आप लोगों को बता देते हैं। सबसे पहला दस्तावेज है पंजीयन प्रमाण पत्र। अगर आपके पास पंजीयन प्रमाण पत्र है और तीन वर्ष पुराना पंजीयन है तो आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। दूसरा है हितग्राही का आधार कार्ड, आधार कार्ड होना चाहिए। तीसरा है स्व घोषणा प्रमाण पत्र। इसके लिए एक घोषणा प्रमाण पत्र आता है, ये घोषणा प्रमाण पत्र किसी भी चॉइस सेंटर, ऑनलाइन सेंटर पर मिल जाएगा। चौथा है बैंक पासबुक और पांचवा है नियोजन का प्रमाण पत्र। इसके लिए एक नियोजन का प्रमाण पत्र आता है, ये वाला भी आपको किसी भी चॉइस सेंटर, लोक सेवा केंद्र पर मिल जाएगा। इसमें आपको अपने नियोजन का साइन लगवाना रहता है। तो ये पांचों डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए। अगर ये पांचों डॉक्यूमेंट्स आपके पास है तो आप इसके लिए खुद ही ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, या फिर आपको ऑनलाइन आवेदन करना नहीं आता है या फिर नहीं कर पाओगे तो आप किसी भी चॉइस सेंटर, लोक सेवा केंद्र पर जा कर के इसके लिए ऑनलाइन आवेदन करवा सकते हैं। इसके लिए ऑफलाइन आवेदन करने का कोई भी प्रोसेस नहीं है, इसके लिए ऑनलाइन करने का ही प्रोसेस है। तो आप किसी भी चॉइस सेंटर, लोक सेवा केंद्र पर जा कर के इसके लिए ऑनलाइन आवेदन करवा सकते हैं। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। धन्यवाद।